देखो मुझे भी पता है आपको फालत ग्यान सुनने का शौक नहीं है और डारेक्ट लिए आप स्किप कर दो के मेन पार्ट पार्ट लेकिन यह कुछ जरूरी बात है जो मैं जान के आपको बताने चाहता हूं अब बात करते हैं तो अगर आप अपने प्राइवेट फोडोस वीडियो इस तरह से चाइनी अप्रिकेशन सुन जवाई गरते है तो थोड़ा रिस्क रहता है कि अपके लीक ना हो जाये तो Play Store में जितने भी एप्रिकेशन मिलता है ना फोडोस वीडियोस हाइड करने वाले हम उनको करेंगे साइड में हम उनको यूस नहीं करने वाले है अब बात करते हैं तूसरा पार्ट में काफी सारे स्मार्टफोन में आपको आपको फोडोस वीडियोस हाइड गरने के ऑप्शन मिलता है जैसे कि Realme हुआ, Xiaomi हुआ, Redmi हुआ, Poco हुआ, OPPO हुआ, Samsung हुआ इसमें आपको काफी सारे ओप्शन मिलता है, फोडोस हाइड गरने के, अगर गैलरी में जाओगे, वही पर आपको फोडोस हाइड गरने का ऑप्शन मिल जाएगा इनके गैलरी वगरा यूज नहीं करने चाहते है, अपने फोडोस वीडियोस हाइड करने के लिए, तो भी मैं यहाँ पर तीसरे जो पार्ट दिखाने वालो हूँ, उस पार्ट को आप फॉलो कर सकते हो, या फिर आपके फोन में ऑप्शन हाईड गरने का तो भी आप इस थ सेफ और सिक्यूर मेटड है, फाइल्स एप को यूज करना अपने फोडोस वीडियोस को हाइड करने के लिए, या फिर कोई भी डॉक्यूमेंट वगरा भी हाइड कर सकते हो, यहाँ पर आपको जानों का बीच में ब्राउस का ओप्शन दीखेगा, यहाँ पर आपको दीख यह मुझे सेट करने के लिए पूछेगा, मैं इसमें पिन सेट कर सकता हूँ, पैटरन सेट कर देता हूँ, पोल रहा है कि आपको अपना ध्यान अगर आप अपना भूल गया तो इसको रिकावर नहीं कर सकतो, इसको रिसेट नहीं कर सकतो, तो ध्यान से अपने पिन को कहीं पर जाओंगा और मुव टू से फोल्डर पर टैप करूँगा और यहां पर अपना पिन एंटर कर दूगा इसके बाद हमारी यह वीडियो जैना हमारे से फोल्डर के अंदर चली गई अब यह मेरे ना तो गैलरी में शो होगी ना ही फाइल मैंनेजर में कहीं भी शो नहीं इसका मला अगर किसी ने से फोल्डर खोल लिया है तो यहां से कोई भी ना तो स्क्रीन शॉट ले सकता है नहीं इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकता है नहीं इसको शेय कर सकता है कहीं भी और यहां पर आपको से फोल्डर को भी हाइड करने का ओप्शन मिलता है मला किसी से access करना है तो three dot पर जाना show save folder पर टाइब करना इसके बाद आपका save folder तेख जाएगा लागी save folder में काफी सारी और settings मिल जाती यहाँ पर में three lines पर जाओँगा settings में जाओँगा यहाँ पर मुझे जाना होगा save folder पर यहाँ पर आप अपने lock का पासवर्ड चेंज कर सकतो, बस ध्यान अगना, आपको पुराना वाला पासवर्ड याद होना चाहिए, अगर आप भूल गए ना, तो फॉर्गेट करने को कोई option नहीं है, क्योंकि इसके बाद आप डारेक्ली रिसेट कर सकतो, जैसे आप रिसेट पर टैप करोगे न, तो आपके फोडोस, वीडियो, वो सारी डिलीट हो जाएगी, हिटन फोल्डर से, लेकिन फाइल मैनेजर में हिटन फाइल वगएरा स्टोर रहती है, लेकिन उसकी चिंता करने की जुरूरत नहीं है, उसको डारेक्ली कोई ओपन नहीं कर सकता, ना इसको डिक्रिप्ट वगएर आपके फोडोस, वीडियो का एक्सेस आपके पास हो, इसके लिए हम यूस करने वाले गूगल फोडोस का, गूगल फोडोस अकसर एंडुट फोन में इंस्टॉल्ड रहता है, अगर आपके फोन में नहीं है, तो आप इंस्टॉल कर सकतो, प्ले स्टोर पर, जैसी आप इसक को ऑनलाइन भी सेफ कर सकतो, मैं जैसी लॉक्ट फोल्डर पर जाओंगा, यह मुझसे मेरा फोन का पैटर्न या फिर पासवर्ड या फिंगरपिंट सेंसर के लिए पूछेगा, यह जो है अनलॉक होगा आपके फोन की स्क्रीन से, यह सबसे बड़ा इसमें कैच है, अगर आपके फोन का पासवर्ड किसी को पता है और आप अपने फोन किसी को दो ग εँए तो वो आपके गोगल फोटो में जाकर आपके हीड़ फोल्डर्स को देख सकता है, तो ध्यान से आपको इसमेह अनल को दी यूज़ करना है, जब आपका पासवर्ड किसी और को ना पता हो की स्क्रीन का मनला अगर आगर आफके फैमिली मेंबर्स को आपके fone का पासवर्ड पता आतो आपके अपके फ़ोडो वीडियो से घल में चाहिए लेकिन और अब कोँ आपके फायिदा मिल जाक mud ऑ़ गर सकतो । dois वीचुंग कर सकते हो Snapchat, तो Snapchat में आपको पता है, Hide My Eye का Option होता है, जिसमें आप अपने फोडोस वीडियो को हाइड कर सकते हो, तो यह आपका Online Backup हो जाएगा, जो भी आपके Camera Roll में फोडोस वीडियो हैं, आपकी गैलरी में वो आप Snapchat पर Online रख सकते हो, जैसे कि मैंने Snapchat कोला, यहाँ पर गैलरी का Option है, Camera Roll पर में जाओंगा, तो जितने भी मेरे Camera Roll में फोडोस वीडियो वगेरा है, तो मैंनको हाइड कर सकते हूँ, जैसे मैंने इसको प्रेस करा, और दो फोडोस सेलेक्ट कर दिया, और मैंने हाइड पर टैप करा, तो इसके बाद My Eye Only पर मैं इसको मुव कर दूगा, और जब भी मुझे अपने फोडोस वगेरा देखने होंगे, मैं My Eye Only पर जाओंगा, और यहाँ पर अपना PIN एंटर कर दूगा, इसके बाद जो भी मैंने फोडोस वीडियो हाइड कर रहे थे, वो यहाँ पर आ चुके है, अब मैं किसी भी अपने फोन मे अपने Snapchat को Login कर गे, अपने My Eye Only पर जाकर अपने Hidden Photos वीडियो को भी देख सकता हूँ, तो यह तीनों मैटेट काफी सिक्योर है, और मेरी तरफ से Highly Recommended है, अगर आप अपने फोडोस वीडियो वगेरा हाइड करना चाहते हो, इसके लाब आपको कोई और बड़िया सा मैटे ने कर दो एक है, तो अगर आपके तो अगर आपके फोड़ियो वीडियो